अज़े अज़ेशन पर यहां पर नंबर सिश्टम का पार्ट तरी करने जा रहा है जिसके अंजर हम यहां पर क्यूशन को डिसक्स करेंगे कि किस तरह एक्से क्यूशन साथ आ सकते हैं पावर एक्सपोनेंट्स लोट सर्स के पर्म में सो हमारे साम जो प्रिविएसली पढ़ लिया था हमने कापी सारी जीजिए डिसकस हो चुकी थी कूशन समय लोगों ने किये थे लोगों ने पढ़ लिये थे श्राइशन एक्रेशन नंबर्स इस तरह की प्रपर्टी समय नोग सब्सक्रिये दिया होगा नहीं है तो आपको किसन उसक्राइब क्या लिखा जासकता है एड का स्वाइर यहां फिर फॉर का क्यों दो में 60 झीजिए अब हमें थैन का पावर है एक्स बाई टूबिस टीक है तो कुछ इसको अगर देखा जाए तो इसको इस तरीगे से मान सकते हैं कि जिसका पावर ऐसे हो तो उसको ऐसे लिखा जा सकता है एक पावर एंटू एक पावर एंट तो अगर इसको भी हम क्या कर सकते हैं कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं 10 की पावर एकस बाइटू इंटू 10 की पावर 1 ठीक है अब आगे देखिंग थैन की power X उसकी power half into 10प न टीक है यहाँ पर 10 की power X into half करेंगे तो वापस आपको x by two मिल जाएगा तो x by two मिनेगा 10 की power X का value square में कितना रहा है 8 का square ठीक है कब आवर हाफ इंटू टेंग तू से टू कैंसल हो गया एट इंटू टैन ठीक है कितना आंसर आ गया एटी यह हो गया हमारा option number डी यहां पर ओके चलिए अब आते हैं हमारे next question के उपर देखिए यहां पर यह हमारा एक्जाम होता है किस तरीके से हम यहां पर वेल्यू निकालेंगे वह देखने हैं हम लोगों को तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं देखिए कैसे करेंगे x की power a माइनस अब a की पावर माइनस वघ्चाम हुआ इसको आप लिखेंगे 2 आपउन ए अपन ऑगे 50 और बाहर कितना लिखावा है अब इस वारे टम क्या गरेंगे यहां पर अरिसम cricket पहले क्या ले लेगे और इसका जो जो पावर है इसके ओपर लगी बूर ति लगी ऑसको सहई से अगर दिखा जाए तो एगर इसको लगा दें तो कोई नई चेज नहीं आएगा इससे तो एसको कर लिखेंगे ए-1 इंटू ए ब्लस वन ठीक है अपोन ए और उसकी जो पावर है इसके उपर तो पावर आपस में मल्टिप्लाई हो जाती है तो यह हो जाएगा ए-1 पावर के उपर पावर मेंटिप्लाई हो जाती है ठीक है और यहाँ लिखावा आए-1 तो पहले इसको सिंप्लिफाइग कर लेते हैं तो इसको यह कैंसल हो गया है यहाँ पर एक्स के उपर कितना पावर बचा एप्लस वन अपोन ए उसके उपर कितना पावर है ए और ए इसको भी सिंप्लिफाइग कर लिए एक्स पर पावर वन आया तो कौन सा उप्शन मना हमारा ओप्शन नम्बर ए हमारे यहां पर कम्लेट हो जाता है ठीक है बच्चों तो ऐसा ही वाला कुशन हमारा है है कि नेक्स्ट पूशन है हमारे पास अगेर पावर एक्स टू की पा देखिए अब यहां पर काफी सारे लोज है पहला लोज तो यह है इसको solve करेंगे तो यह माइनस होगा आपके बढ़ा होगा यह वाला रोस के लिए होला है और यह वाला जो लोज है वो इसके लिए फोण होगा clear देखिए तो यहां माइनस करदेंगे तो टू की पावर 5 x equal to 4 20 को divide कर देंगे 5 same तो कितना आएगा 4 और अब यहाँ पर एक चीज हो गई है दोनों के ways same है उन equal में है तो power को comparison कर सकते हैं 4 x equal to 4 तो value of x कितना आजाएगा 1 आजाएगा ठीक है इसका answer कितना हो गए हमारा option number d ओके बच्चों चलो वागे चलते हैं देखिए question next question पर आगए है यह again exponential question आगए हमारा power base पर 729 ठीक है वही concept लागाना पड़ेगा हमको ठीक है पहले वीडियो प्रोस करके आप खुड़ ट्राइब करें एक बार करना नहीं के कुशिश करें 729 2.5 power 1 upon 3 बताया था अभी बताया है ऐसा होगा तो ऐसा हो जाएगा clear अब यहां पर जो answer है वो थोड़ा सही से देखो यहां पर यह one का square है यह nine का square है तरी की power five है तरी की power six है इस तरीके से तो कुछ answer देखो सही से लिखाना पड़ेगा ठीक है 729 जो होता है वो होता है 27 का square किसका 27 का square इतना हमें बताया है ठीक है और आगे देखें तो इसको point हटाएंगे तो रीचे कितना जाएगा 0 25 upon 30 और थोड़ा सा इसको five से कट करेंगे तो five by six आ गया ठीक है तो 27 का मसलब क्या होता है three का cube होता है तो three का cube और उसके उपर power कितना two फिर उसके उपर whole power कितना five by six तो three two's है कितना हो गया हमारा three two's होता है three की power six into five by six यह cancel हो गया three की power five इसका मतलब तीन बार five times three को three से आप multiply करें तो answer कितना मिलेगा two four three आपको answer इसका मिलेगा ठीक है बच्चों तो यहां तक आपको समझ में आ गया होगा तो इसका कौन सा हो गया इसका हो गया हमारा option number c ठीक है कौन सा हो गया हमारा option number c हमारा इसका answer हो गया है अब हम आगे देखो next question पे अब इसमें सभी पे जो radicals हैं same radicals है ठीक है इसमें से answer निकालना है एला option है रूर 3 की पावर बना पॉन 3 रूर 3 की पावर बना पॉन 2 की पावर 1 ठीक है तो दी option अनुप दीज़ें वो भी option हो सकता है ठीक है अब execution है तो इसमें आपको क्या है आप एक एक को टम में डिवाड़े लिए पहले फर्स्ट आपको solve करेंगे 24 ठीक है अब इसको क्या लिख सकते 24 को factorize करेंगे तो क्योंता लिखेंगे 2 into 2 into 2 into 3 ठीक है तो देखो अब यहां पर जो नीचे अंदर 2 है उसका Q हो जाएगा ठीक है Q हो जाएगा into 3 तो यहां पर जो पावर है और यहां पर जो पावर है अगर उससे नमबर क्या होता है बहार आजाएगा 2 बहार आ गया 2 बहार आ गया ठीक है 3 only अंदर रहे गया और यहां पर इतना रहा तो एक टम तो यह हमारे पास 1 टम तो ही solve ठीक है 3 into 3 into 3 into 3 ठीक है तो यहां पर अगर देखें यहां तीन है तो पावर 3 लाने की कोशिश करेंगे तो इन से तीन पावर घाएग को तो यहां पर यह वाला 3 जो होगा बाहर आजाएगा तो अंदर अंदर अंली एक सिंगल त्री रहा उसकी बावर ही है यह हमारी सेकिंड टम भी सॉल होगे ठीक है चलिए अब हम थार्ड टम को सॉल कर लेते हैं तो थार्ड टम है हमारी नाटी टूओ है ठीक है एक मैंनाटी टूओर फैक्तराइस कर रहे होंगे यह होगा। आपका एक हो 64 इंटू 3 कितना इंटू 3 और 64 को लिखा जा सकता है और का यूँं 2 into 3 तो यह value बाहर चले जाएगी 4 ओके 3 और यहां पर 3 तो यह हमरी 3rd time आ गई ठीक है 3rd time आ गई तो फिर्स्ट लिख लेते हैं पहले 2 2 क्यों रूट ओफ 3 प्लस 3 क्यूब रूट ओफ 3 माइनस 4 क्यूब रूट ओफ 3 तीनों के अंदर की जो वेल्यू जरूटी का पावर है वो सेम है तो आपने को सब्सक्राइब 2 प्लस 3 कितना होगी आप 5 मैं से 4 गया तो कितना वचेगा अंदरूट 3 का वेल्यू यह वाला ठी ठीक है तो इस तरीके से यह वाला कोशन भी हमारा यहां पर हो जाता है ठीक है बच्छों चलिए अब आते हम एक्स्ट के ओपर इसे ना होता है तो जबही भी हमने एरेश्ट नंबर करते थे तो उसका डेसीमल रिपर्जेंटेशन होता था ठीक है ना तो वो कभी टाइन हो तो ऐसा अंसर देखना है जहां पर वह हो तो फैला ओक्षन हमारा अलवेज तर्मीनीटिंग जो होता है ठीक है तो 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 किसके लिए यह और होती है यह होती है यह होती है रिपीट होगा यह इन्रमिने ठ्रड लिखा आईधर टर्मिनेटिंग या नॉन रिपीटिंग या तो टर्मिनेटिंग होगा या नॉन रिपीटिंग होगा तो ये सब्सक्राइब में से सही स्टेटमेंट क्या है पहला है पाई इस इराशनल यपाई मानते हैं यह बात को थ्यां समझीगा है तो टैंटी टूबाइ-स Zen जो और उसको हम क्या मानेगे उसको मानेंगे थो हम लोग रीटेशनल क्यों मानेंगे जब किसका अगर तुटी टू वाइस सेवन का डेसिमल करते हैं तो तो वह नाइद तर्मिनेटिंग बड रिकेटिंग होता है त्रमिनेट नहीं होगा तो हुझा है इस वज़े पाइस इस इस रेश्ट रेश्टनाल चाहिए और तो इसके बीच में निकालना है तो क्या करते हैं कि दो नंबर है उतके बीच में निकालना हो तुनको एड़ कर लो ठीक है अब यहां पर हम कैसे करेंगे देखो यहां पर करना हो तो यहां पर भी इसको सोल कर सकते हैं ठीक है तुनों को एड़ कर देंगे जो ऑप्षिन ए बन रहा है हमारा कि देखिए अब हमारा कुश्चन फॉर्ट आ गया है ठीक है इसे लास्ट कुश्चन पर आशेशन या आज का लास्ट कुश्चन होगा कि रूट टू का वेल्यू हमें दिया हुआ है 1.414 ठीक है और हमें वेल्यू फाइंड आउट करना है अंडर रूट 2-1 अपॉन अपॉन अंडर रूट 2-1 और अंडर रूट 2-1 ठीक है इसके कंजूगेट से मडिपलाई कर देंगे उपर बन जाएगा हमारे पास अंडर रूट 2-1 ओल स्क्वेर अपॉन अंडर रूट 2 स्क्वेर माइनस वन स्क्वेर ठीक है तो उपर वाले को सेंप्लिपाई हो गया तो कितना बचा बाहर आ जाएगा रूट 2-1 नीचे वाला रूट 2 का स्क्वेर 2 और 2-1 तो अंडर रूट 1 तो बचा तो अंडर रूट 2-1 मुझे सिंप्लिफाई करना है ठीक है क्या करना है मुझे अंडर रूट 2-1 मुझे सिंप्लिफाई करना है सिंप्लिफाई क्लियर है तो यहां पर root 2 की value हमें कितनी देदी 1.414 दीवी है ठीक है माइनस 1 कर देते हैं तो कितना आएगा 0.414 हो गया हमारा यहां पर answer ठीक है तो answer कितना आएगा 0.414 जो कि है हमारा option number C ठीक है बच्चों ओके तो हमारा यहां पर इसका प्रेक्टिक सेशन कम्प्रीट होता है थैंक यू सो मच